दोस्तों नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम इंडियन एक्सप्रेस के इंपॉर्टेंट न्यूज़ एंड आर्टिकल्स को देखेंगे जो हमारे बीपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट है। और इस वीडियो के एंड में हम लोग एक मेंस का क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे जो हमारे बीपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी रेलिवेंट है, जीएस टू सेक्शन टू से, है ना। इन्वायरमेंट वाला जो पार्ट जहाँ से पूछता है या agriculture वाला जो पार्ट है, है ना, तो agriculture science tech, climate resilient agriculture, इस तरह के रिलेटेड एक टॉपिक से हम लोग एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ऑलरेडी ये क्वेश्चन मैंने दक्ष बैच में पहले ही पोस्ट किया था ताकि उनको कोई आंसर लिखने का मौका मिले। फिर हम लोग उसका आंसर जो है एक मॉडल आंसर भी देखेंगे उसका और डिस्कशन भी करेंगे कि इसको अप्रोच कैसे करना था। फिलहाल आज के न्यूज़पेपर में इंटरनेशनल न्यूज़ जो प्रोमिनेंट है वो ये है कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका अभी क्या कर रहा है कि एक एड बिल पास किया है कि वो इसराइल को, यूक्रेन को, इन सबको एड देगा। बाइडेन ने इसको यूएस कांग्रेस से पास करा लिया है। अब इससे रशिया को थोड़ी सी अनपच हो रही है चीज़ें, है ना, कि अगर यूनाइटेड स्टेट्स एड दे देता है यूक्रेन को तो यूक्रेन और पावरफुल होता चला जाएगा, है ना, तो वॉर नेवर एंडिंग वाला चीज़ हो जाएगा और रशिया को फिर हार मानना पड़ जाएगा। तो इसलिए रशिया थ्रेटन कर रहा है कि वेस्ट को किसी भी तरह से वो जो सामने वाली कंट्री है उसको हेल्प ना करे और रशिया के एसेट्स को वो टच ना करे, क्योंकि अगर हेल्प करेंगे, वो एड देंगे, तो अपने एड के लिए थोड़ा बहुत उनको मिलिट्री सपोर्ट भी करेंगे या आर्म्स वगैरह भी देंगे। तो इसके लिए रशिया बोल रहा है कि वेस्ट इन सब से दूर ही रहे तो ही अच्छा है, otherwise this will have severe repercussions. फिर एक आर्टिकल पाकिस्तान ऑफिशियल्स को लेके है कि अब वहाँ के ब्यूरोक्रेट जो हैं इतने निकम्मे हो गए हैं कि अब वहाँ पे कंपनीज़ को, प्राइवेट कंपनीज़ को हायर किया जाएगा पॉलिसी मेकिंग के लिए, है ना। Not relevant for us, but एक रास्ता डिसाइड करना है अपने लिए, इसको एग्जांपल मानते हुए कि भारत और पाकिस्तान सेम टाइम पे आज़ाद हुआ। आज देखिए भारत कहाँ है और पाकिस्तान कहाँ है। Pakistan is almost a failed state, their existence is just due to radicalism. उनका एग्जिस्टेंस जो है रेडिकलिज्म पे है, डेमोक्रेसी तो ख़त्म है, मिलिट्री ही सब कुछ करती है वहाँ पे, तो मिलिट्री रूल है। तो खैर हम उस पर अपनी डिस्कशन को ये नहीं करेंगे। चलो अगला आर्टिकल देखते हैं हम लोग। अब <clears throat> इंडिया के जो न्यूज़ हैं उसमें ऑलरेडी एमडीएच और एवरेस्ट पे आ, सिंगापुर और हांगकांग में इनके इंपोर्ट पे बैन लगाया था, लेकिन अब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका भी one third of MDH export October से रिजेक्ट करता चला रहा है क्योंकि उसमें उनको साल्मोनेला मिला है। तो this is a very serious concern, क्योंकि ये सब मसाले जो हैं अभी सारे घरों में प्रोमिनेंटली यूज़ होते हैं।
और अगर इनमें कार्सिनोजेनिक सब्सटेंसेस मिले हैं और हम दूसरे शब्दों में कहते हैं कि India is becoming the second या first cancer capital of the world, तो इसमें कोई विरोधाभास वाली स्थिति नहीं है, because we ourselves are creating those situations, those are that are causing cancerous circumstances to the patients. अब इसके लिए सरकार की जो एफ एस एस आई है उसको स्ट्रेंथन करना पड़ेगा। जो भी फूड रेगुलेशन है वो बस ऐसे ही चल रहा है। जो हमारी रेगुलेशंस हैं रिगार्डिंग क्वालिटी उसको थोड़ा स्ट्रेंथन करना पड़ेगा, तभी जाके इन सब सिचुएशन को अवॉइड किया जा सकता है। We have to keep our interests, our personal interests below what country needs, है ना। अब एक कंपनी को हम आगे बढ़ाने के लिए बाकी सारी कंपनीज को डाउनग्रेड नहीं करेंगे, ना ही किसी पार्टी से ज़्यादा इलेक्टोरल फंड मिल गया तो उस पार्टी को हम प्रमोट करें। ये सब ही चलता रहता है इंडिया में और क्वालिटी पे फोकस ख़त्म हो जाता है। लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स और यूरोपियन एजेंसीज ऐसी हैं जहाँ पे क्वालिटी मसले में वो लोग बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं, स्पेशली फूड आइटम्स में, और वो भी जो एशिया से ओरिजिनेटेड है। ठीक है, पहले तो वो वर्चस्व नहीं होने देना चाहते हैं एशिया का, तो किसी भी तरह से ये एक तरह का है ना एक ट्रेड बैरियर लगाते हैं उनके ऊपर। लेकिन अगर हम खुद से ही अपनी क्वालिटी चेक को इंश्योर नहीं करेंगे तो ये तो ससेप्टेबल है हमेशा के लिए चीज़, है ना। तो India has to work on F S S I, food regulation जो लॉज है हमारे उसको स्ट्रेंथन करना पड़ेगा और इस तरह की सिचुएशन को अवॉइड करना पड़ेगा, because this creates a dent in the image of India soft power, है ना। इसको इंटरनेशनल रिलेशन से हम लोग इसलिए जोड़ सकते हैं कि इंडिया जो एक्सपोर्ट कर रही है, अब आज मसाले में मिला, <clears throat> कल को अगर हम राइस और वीट एक्सपोर्ट करेंगे तो उसमें भी कहा जाएगा कि उसमें भी आपने काफ़ी पेस्टिसाइड्स यूज़ किए हैं, उसके भी उसमें भी कुछ निकल जाएगा। अब चूँकि हमारी रेगुलेशन इतनी कमज़ोर रहेंगी कि उसमें निकलना कुछ तय है, है ना। तो ये सब लॉन्ग टर्म इफेक्ट के लिए हमारे लिए काफ़ी प्रभावित कर सकता है हमारे ट्रेड सिचुएशंस को भी। अभी नैनीताल और पौड़ी गढ़वाल में फायर काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है, तो ये फायर बेसिकली जो है वो एंथ्रोपोजेनिक ही है, लेकिन नॉर्मली भी यहाँ फायर होते रहते हैं, नेचुरल फायर भी होते रहते हैं। तो इसकी कुछ बातें यहाँ कही गई हैं। एक बम्बी बकेट ऑपरेशन है, क्वेश्चन में प्रीलिम्स में पूछ सकता है कि Bambi bucket operation is related to, ठीक है, तो extinguishing forest fire, forest fire को आ, के जो इफ़ेक्ट है उसको कम करने के लिए, आग बुझाने के लिए जो हेलीकॉप्टर से वो बकेट लेके पानी में में भरते हैं झील में और फिर जाके उस पर डंप करते हैं, तो उसको बोलते हैं बम्बी बकेट ऑपरेशन, है ना। तो अभी इंडियन एयरफोर्स वहाँ कर रही है, हमारे लिए यही कीवर्ड जो है वो रिलेवेंट है। फिर हम देखेंगे कि जो फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया है वो क्लासीफाई करता है कि कंट्री का टेन परसेंट फॉरेस्ट जो है वो हाईली प्रोन टू फायर है और थर्टी सिक्स परसेंट कवर जो है वो फॉरेस्ट फायर के प्रोन है, मतलब एकदम से नहीं लेकिन सेकेंड लेवल पे वो भी थर्टी सिक्स परसेंट प्रोन है।
और उत्तराखंड में तो 95% ऑफ द फॉरेस्ट फायर जो होते हैं वो जनरली एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटी से ही होते हैं, चाहे वो सिगरेट स्मोकिंग से हो, इलेक्ट्रिकल स्पार्किंग से हो, या फिर कोई जानबूझ के आग लगा के छोड़ दिया। लेकिन जो नेचुरल कॉजेज हैं जिसकी हम बात कर रहे थे, तो उसमें लाइटनिंग हो जाता है, हाई टेम्परेचर होगा, क्या होगा, पत्ते सूख जाएंगे, पत्ते सूख जाएंगे, टहनियाँ रगड़ाएंगी, ड्राइनेस होगा, थोड़ा सा भी इग्निशन होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, आग लग जाएगा, है ना। तो उससे क्या होगा, पूरा पूरा फॉरेस्ट जो है वो तबाह हो जाता है। अब चूंकि ये महीना जो है काफ़ी ज़्यादा फॉरेस्ट फायर इसमें होता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बायोमास अवेलेबिलिटी ज़्यादा है, सूखे पत्ते ज़्यादा हैं, तो एक परफेक्ट रेसिपी होती है फायर का। तो इस टाइम पे आप देखेंगे फायर सिचुएशन काफ़ी जगह प्रोमिनेंट हुआ है। अभी कुछ पटना में भी फायर हुआ था, फिर रिसेंटली और एक दो जगह और फायर हुआ है अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में। तो मोटा मोटी इससे क्वेश्चन जो है वो बन सकता है आ, कि फायर इंसिडेंट्स जो होते हैं, फायर इंसिडेंट्स के बारे में चर्चा करें, इन फायर इंसिडेंट से बचने के लिए क्या-क्या हम प्रिकॉशंस लिए जा सकते हैं, और हमारे डिजास्टर मिटिगेशन प्लान में क्या फॉरेस्ट, फॉरेस्ट फायर या फायर जो है एक मेजर डिजास्टर है, अगर है तो उसमें एनडीएमए के क्या रिकमेंडेशंस हैं। इस तरह के क्वेश्चन यहाँ से बनाए जा सकते हैं। बहुत कम प्रोबेबिलिटी है क्योंकि ये बीपीएससी के कोर एरिया में नहीं आता है, लेकिन जो शॉर्ट आंसर आजकल है वो तो एकदम से कहीं से भी पूछ रहा है कुछ भी। तो इस तरह की चीज़ें एक बार अगर रीडअप कर लेते हैं तो एटलीस्ट एन एग्जाम्पल तो लिख ही सकते हैं कि गौरी पड़वाल और वहाँ पे ये हो नैनीताल में काफ़ी फॉरेस्ट फायर हुआ है रिसेंटली, और हम लोग ये जो बम्बी बकेट ऑपरेशन है इसके तहत हम लोग फायर बुझा रहे थे, तो एटलीस्ट चार पांच कीवर्ड हो जाएगा तो चार नंबर मिल जाता है फिर उसमें। अब इसके अलावे और काम की चीज़ कुछ भी नहीं है, ठीक है। ये जो आर्टिकल है हु वांट्स 370 सीट्स, ये संजय बारू का आर्टिकल है। संजय बारू जो थे फॉर्मर प्रेस सेक्रेटरी थे मनमोहन सिंह के टाइम पे। इन्होंने एक किताब भी लिखी एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, जो कि काफ़ी कंट्रोवर्शियल रहा था। ये आर्टिकल इन्होंने लिखा है आपके पढ़ने के लिए, हमारे academy, academic point of view से बिल्कुल भी रेलिवेंट नहीं है। अब ये क्या कहना चाह रहे हैं कि अभी इलेक्शन हो रहा है, अब डेमोक्रेसी को समझो, यहाँ की जो इलेक्टोरल सिस्टम है इंडिया में, कैसा परिपेश परिवेश है यहाँ का, और किस तरह से सिचुएशन को इम्प्रूव किया जा सकता है, या फिर अलग-अलग पार्टीज़ के क्या-क्या इंटरेस्ट हैं उसमें। तो एक मैं सिनॉप्सिस दे देता हूँ, इस आर्टिकल को पढ़ लेना, ठीक-ठाक आर्टिकल है, समझ में आएगा कि आखिर आ, लोग अभी लोगों की चॉइसेस क्या हैं, है ना। तो although this is not required for academics, इसमें ये कहना चाह रहे हैं कि अगर मोदी जी को 350 से ऊपर सीट आ जाती हैं, अगर एनडीए को 350 से सीटें ऊपर आ जाती हैं, तो जो भी ग्राउंड लेवल के नेता हैं उनका से क्या हो जाएगा, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि सारा चीज़ फिर दो तीन आदमी डिसाइड करेंगे पीएमओ में।
अगर वही 350 से घट के 270 पे आ जाता है तो जो भी इनके लोकल लीडर्स होंगे, जो भी एलाइड पार्टनर्स होंगे, है ना, तो सबका से रहेगा इनकी गवर्नेंस में, है ना, क्योंकि ये मेजॉरिटी मार्क अकेले क्रॉस नहीं कर पाएंगे डायरेक्टली, है ना, और अगर कर भी पाएंगे तो हमेशा डर लगा रहेगा कि अगर 10-15 डिफेक्ट हो गए तो हमारी तो सरकार गिर जाएगी। तो इस डर से वो अपने डिसीजंस को बैलेंस करके रखेंगे, ठीक है। तो रोल ऑफ ऑपोजिशन जो है वो अपोजिट पार्टी की तरफ ना शिफ्ट होके विद इन पार्टी एक पॉलिटिकल बैलेंसिंग चलती रहेगी, है ना। तो संजय बारू ये कहते हैं कि नरेंद्र मोदी जी को अभी बहुत कम लोग हैं जो ये आ, करना चाहते हैं कि वो 350 से ऊपर सीट जीतें, है ना, क्योंकि चाहे बिजनेसमैन हो उनको भी तो इलेक्टोरल फंड देना पड़ रहा है, कोयरसिंग से ईडी भेज दिया जाता है, सीबीआई भेज दिया जाता है, और बाकी जो भी चीज़ें हैं, बाकी लोग भी, है ना, कभी ये नहीं चाहते कि उन पे कोई डिसीजन थोपा जाए, उनकी बातों को लिया जाए। और सबसे बड़ी बात, अगर आप किसी गांव देहात में रहते हैं, उनके लीडर को अगर वैल्यू नहीं मिलती है तो यहाँ के लोग काफ़ी गुस्सा होते हैं। हमारे यहाँ काफ़ी टेंडेंसी है इस चीज़ की। तो अभी क्या हो रहा है, अभी एक नया ट्रेंड चला है इंडियन पॉलिटिक्स में कि जो ऊपर बैठे हैं तीन चार लोग, वो हमेशा से इनका कोई से नहीं होता है, है कोई लोग भी इनके पास अगर इनके घर में जाके अप्रोच करें ना तो अपॉइंटमेंट देते ही नहीं है ये। अपॉइंटमेंट देते भी हैं तो सीधा बोल देते भाई हमारा कुछ चलेगा नहीं वहाँ पे। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले भी तीन चार लोग ही सरकार चलाते थे, लेकिन इन तीन चार सर, लोगों की सरकार में इनका जो फीडबैक होता था ग्राउंड लेवल का, उनको इम्प्लीमेंट किया जाता था। इसकी वजह से सरकारें जो हैं थोड़ी डेमोक्रेटिक नेचर की हो जाती थी, क्योंकि वो ग्रास रूट लेवल लोगों की बातों को सुनते थे। अब वो चीज़ डिमिनिश हो रही है और संजय बारू कहते हैं कि ये चीज़ और ज़्यादा डिमिनिश होगी अगर एनडीए को ज़्यादा सीटें मिली तो। We are not in support और we are not in against of any political party, we are just discussing what this author has told. ठीक है, तो ये आर्टिकल ठीक ठाक है, समझने के लिए सही है कि किस तरह से डेमोक्रेटिक प्रोसेस में अपोजिशन का स्ट्रांग होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किस तरह से आ, एक तरह की डिसीजन मेकिंग जो है थोपनी नहीं चाहिए और उसको एक सामंजस्य बना के ऑल स्टेक होल्डर्स को साथ लेके वाला जो अप्रोच होगा वही लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल रहता है। अब देखो एक ये जो आर्टिकल है a fragile consensus, this article is related to international relations. ये आर्टिकल हमने ऑलरेडी फर्स्ट आर्टिकल जो हमारा था जिसने हमने डिस्कस किया था कि बाइडेन अभी यूक्रेन, इसराइल, ताइवान के लिए विक्ट्री ले रहे हैं। अब समझो क्यों, यूक्रेन के अगेंस्ट कौन है? रशिया। इसराइल के अगेंस्ट कौन है? ईरान। ताइवान के अगेंस्ट कौन है? चाइना। जो भी अपने एडवर्सियल कंट्रीज़ हैं उनके अगेंस्ट में जो भी कंट्रीज़ हैं उनको ये दोस्त बना रहे हैं। और आने वाले टाइम पे अगर यूएस के एक मात्र एक सिटीजन को, जो कि हमारा स्टेट एनिमी है, जो कि हमारा टेररिस्ट है, जिनने जिसको हमने टेररिस्ट डेजिग्नेट किया है, उसको अगर हम कुछ करने की कोशिश करते हैं तो उस पर उंगली उठाता है और आज जाकर ये ओपनली थ्रेट करता है बाकी सारे स्टेट्स को। तो this is the Best example of hypocrisy of United States of America, है ना। तो इंडिया यूएस रिलेशंस में जब भी हम एक क्रिटिसिज्म वाला पॉइंट लिखते हैं तो वहाँ पे इन सब चीज़ों को कोट कर सकते हैं कि यूनाइटेड स्टेट्स काफ़ी अनस्टेबल हो जाता है अगर उसके डोमेस्टिक इश्यूज़ में कुछ कंसर्न ये किया जाए, उनके सिटीजन्स को कुछ भी कहा जाए, लेकिन हाँ they are free to do to anything to anywhere else. इस आर्टिकल में यही कहा गया है कि यूक्रेन, इसराइल और ताइवान को यूएस प्रेसिडेंट बाइडेन अपनी पॉलिटिकल विक्ट्री तो समझ सकते हैं ये कहने के लिए कि वर्ल्ड पीस के लिए हमने बहुत बड़ा दिन है आज, हमने काफ़ी कुछ कर दिया है, बिल को लॉ बना दिया, हम एड देंगे उनको। लेकिन अगर वो यूक्रेन को फंड कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं यूक्रेन और रशिया के बीच के रिलेशन को और फ्रेजाइल बना रहे हैं। अगर वो इसराइल को और ज़्यादा फंडिंग करेंगे तो इसराइल की ताकत और बढ़ेगी ईरान के अगेंस्ट में करने की, तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी तो बढ़ेगी ही। ये शांति का चीज़ कहाँ लेके आ रही है? तो आप वन साइडेड अप्रोच ले रहे हैं, वर्ल्ड पीस को कहाँ इंश्योर कर रहे हैं? हाँ, अगर ये आप कहें कि आप इनकी कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाते हैं ताकि ये अटैक ना कर पाएँ, ये तो पॉसिबल नहीं है। रशिया और इसराइल दोनों अभी एग्रेसिव हो चुका है, they will not listen to anyone. अभी इसराइल ने ईरान पे जो अटैक कर, ईरान ने जो वापस अटैक किया तो यूएस किस तरह से अपने आप को साइडलाइन कर लिया था, है ना। तो आने वाले टाइम पे यही हो सकता है, आज तो फंडिंग दोगे, कल जब वार एस्केलेट हो जाएगा तो पीछे हट जाओगे, बोलोगे नहीं हम तो कुछ करने ही वाले हैं इसमें, तुमको जो मन है करो, है ना। तो ये वर्ल्ड पीस के लिए कहाँ से सही है? तो इस आर्टिकल में वही कहना चाह रहे हैं किस तरह से वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी वगैरह की बात चल रही है। बेस्ट मोटा मोटी इंटरनेशनल रिलेशंस में हमारे लिए यूनाइटेड स्टेट्स को क्रिटिसिज्म का एक पॉइंट मिल गया, और ग्लोबल अफेयर्स में क्या चीज़ चल रही है, किसके बीच दोस्ती है, किसके बीच दुश्मनी है, ये सब हमको थोड़ा आइडिया लगा तो हमने आंसर में दो चार पॉइंट अपने हिसाब से लिख सकते हैं अगर कुछ अनवांटेड क्वेश्चंस आए तो, ठीक है। और डिस्कशन का, इस तरह के डिस्कशन का फ़ायदा भी यही होता है कि जो क्वेश्चन आप पता है कि role of education in Bihar, ये तो लिमिट पता है क्वेश्चन, है ना, इसमें कुछ नया नहीं होने वाला है। लेकिन अगर इंटरनेशनल रिलेशन से G S one section two में कुछ आ गया है ऐसा क्वेश्चन, तो उसको अटेम्प्ट करने के लिए अड़तीस नंबर तो ऐसे नहीं छोड़ सकते हैं ना। तो कम से कम अड़तीस नंबर में कम से कम अगर पंद्रह सोलह भी आ गया है ना, नॉर्मली पंद्रह सोलह सत्रह भी आ गया तो मोर देन एनफ है। बाकी क्वेश्चंस में ट्राई करना है कि हमको बीस से ऊपर आए, कम से कम बाईस तेईस तो एवरेज मार्किंग रहे सारे क्वेश्चंस में, जो कि नॉन क्वेश्चन है। अननोन क्वेश्चन में सोलह सत्रह, तो वो बैलेंसिंग का काम करेगा और फिर टॉप टेन टॉप ट्वेंटी वाली बात जो होती है तभी अचीव होगी, है ना। चलो अब हम देखते हैं हीलिंग द सॉइल. सॉइल को हील करने के लिए अशोक गुलाटी साहब के आर्टिकल है। ये बहुत ही रिनोन्ड एग्रीकल्चरिस्ट हैं और agriculture से रिलेटेड इन्होंने सैकड़ों क्या हज़ारों आर्टिकल्स लिख दिए होंगे अभी तक। तो इनके आर्टिकल का कभी अगर मिले, इनका मिले या सी राजा मोहन का आर्टिकल मिले, तो उनके आर्टिकल को छोड़ना नहीं है, है ना। चाहे वो रिलेवेंट हो ना हो, एटलीस्ट एक बार रीडिंग तो दे ही देना है। अगर एकेडमिक पॉइंट से रिलेवेंट हो तो वेल एंड गुड।
तो इसमें बेसिकली ये कहना चाह रहे हैं ना, इनका पिछला आर्टिकल हमने लगभग 10-12 दिन पहले डिस्कस किया था, उसमें भी इनका कंसर्न जो था कंप्लीट फूड सिक्योरिटी की तरफ था। इंडिया की पॉपुलेशन बढ़ रही है, इंडिया के पास इनकम बढ़ रही है, लोगों के पास फूड चॉइसेस बढ़ रहे हैं, तो ये ज़रूरी है कि लोग सिर्फ खाए नहीं, लोग जो खाएं उसमें न्यूट्रिएंट हो। हमने ऑलरेडी इसके लिए काफ़ी कुछ किया, जैसे गोल्डन राइस लाया और भी 2-3 प्रोग्राम है, लेकिन हमको फूड प्रोडक्शन पे जोर देने की ज़रूरत है क्योंकि इंक्रीजिंग पॉपुलेशन के लिए रिक्वायरमेंट भी बढ़ेगी। तो रिक्वायरमेंट बढ़ेगी तो हम सिर्फ ऑर्गेनिक फार्मिंग पर भरोसा नहीं कर सकते ना, श्रीलंका वाली हालत अपनी नहीं क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए इनका बहुत बड़ा कंसर्न है और बहुत सारी चीज़ों पे ये, पॉइंट आउट करते हैं जो कि वर्थ मेंशनिंग है और इसको यूज़ किया जा सकता है हमारे किसी भी agriculture के क्वेश्चन में। ठीक है, मैंने क्या किया है कि जो जो पैराग्राफ है उस पैराग्राफ का मूट पॉइंट क्या है वो मैंने सामने लिखा है। अभी देखो ये क्या कहना चाह रहे हैं कि अभी क्लाइमेट चेंज का इशू चल रहा है, है ना, हर जगह क्लाइमेट चेंज क्लाइमेट चेंज की बात हो रही है, लेकिन this is a fallacy that climate change discussion में फर्स्ट टाइम agriculture की चर्चा हुई है सी ओ पी अट्ठाईस दुबई में। कितना बड़ा ये विरोधाभास क्रिएट करता है कि हम इतने कंसर्न हैं क्लाइमेट चेंज के लिए, लेकिन क्लाइमेट चेंज की वजह से जो हमारे फूड सिक्योरिटी पे कंसर्न्स आ रहे हैं उसके लिए हमको कोई चिंता नहीं है, है ना। तो उसके लिए क्या सजेस्ट करते हैं कि climate resilient agriculture होना चाहिए, ऐसा agriculture जो किसी भी क्लाइमेट सिचुएशन को झेल सके, झेलने के बाद फिर से उठ के खड़ा हो सके। ग्राउंड वाटर डिप्लीशन को देखने की ज़रूरत है, ग्रीन हाउस गैस एमिशन को रिड्यूस करने की ज़रूरत है और अपने बायोडाइवर्सिटी को रिवार्ड करने की ज़रूरत है, उसको डिग्रेड नहीं करना है, उसको रिवार्ड करना है। अभी जो फॉरेस्ट फायर हो रहा है, अब अशोक गुलाटी जी का हमेशा से ये कंसर्न रहा है कि इंक्रीजिंग पॉपुलेशन ग्रोथ इतनी है कि उसको उसके हिसाब से फूड को अरेंज करना बहुत मुश्किल होने वाला है। क्योंकि आप समझो हमने 2 लाख साल लगाए कि 1804 ईस्वी में 1 बिलियन पॉपुलेशन हुआ, अगला 1 बिलियन पॉपुलेशन हमने मात्र 123 साल में ऐड किया जो कि 1927 है, और इस 100 साल से भी कम में हम अगला थर्ड बिलियन जो है वो ऐड करने वाले हैं। तो कहने का मतलब कि हम कितनी जल्दी पॉपुलेशन को एक्सप्लोड कर रहे हैं, that is more than exponential. और ऊपर से क्लाइमेट चेंज, तो उससे क्या होगा, मास फेमाइंस आएंगे, स्टारवेशन डेथ्स होगा। ये ज़रूरी है कि हम अभी से प्रेशराइज करना शुरू कर दें, अपने आप को पुश करना शुरू कर दें agriculture फील्ड में, ताकि जो लैंड है उसमें फॉरेस्ट क्लियर करना हो तो किस तरह से हम सस्टेनेबली फॉरेस्ट क्लियर करें, है ना। लोग क्या है, एक फॉरेस्ट एरिया को क्लीन करके उसमें agriculture ग्रोथ कर देंगे, लेकिन उस फॉरेस्ट का जो इम्पैक्ट था इन्वायरमेंट पे वो तो कम हो गया ना, उसको कैसे आप रिड्यूस करेंगे। ऊपर से आप जब agriculture करेंगे, राइस उगाएंगे तो फिर से उसको पराली जला देंगे, तो उसके जो पॉल्यूशन होगा उसको कौन मिटिगेट करेगा। तो ये सब कंसर्न्स हैं और इसी सब कंसर्न्स को टैकल करने के तरीके को हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट बोलते हैं, ठीक है।
फिर वो ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में चर्चा करते हैं कि जो नॉर्मन बोरलॉग थे, इनको फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन कहा जाता है। इंडिया में कौन थे? एम एस स्वामीनाथन थे। तो ग्रीन रेवोल्यूशन जो है बेसिकली उसका थीम है कि वो हाई यील्डिंग वैरायटी यूज़ करेगा, इरिगेशन यूज़ करेगा, केमिकल फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड यूज़ करेगा, जिससे जो आज की ह्यूमैनिटी फूड चाहिए जितना उससे ज़्यादा प्रोड्यूस करे, है ना। तो एफ, एफ ए ओ भी इसके लिए बात करता है कि लोग हंगर से ना मरें, हर एक कंट्री को पॉलिसी डिवाइस करनी पड़ेगी अपने अकॉर्डिंग। और इंडिया में इस तरह की पॉलिसी कहें तो पीएम गरीब कल्याण योजना है, जिसके अंदर 813 मिलियन पॉपुलेशन को फ्री राइस और वीट मिलता है, है ना, जो कि फूड सिक्योरिटी एक्ट आया था 2013 के अराउंड, तो उसी एक्ट के अंदर हमने प्रोविजनिंग की थी फ्री राइस वीट देने की। बाद में कुछ कॉस्ट लग रहा था उसमें, बाद में पीएम गरीब कल्याण योजना को लाया गया करंट गवर्नमेंट ने, और उसी को मॉडिफाई करके फ्री राशन दे रहा है सब लोगों को। इसे एटलीस्ट फूड सिक्योरिटी तो इंश्योर हो ही रही है। अब वो बात करते हैं कि ठीक है, हम लोग प्रोडक्शन बढ़ाने की बात तो कर रहे हैं, प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हमको इनपुट्स में कुछ इंक्रीज़ करना पड़ेगा, कुछ इन्हांसमेंट्स करने पड़ेंगे। तो जो फर्टिलाइज़र एंड, अ, उस फर्टिलाइज़र के लिए जो हम लोग सब्सिडी दे रहे हैं, राइट, जैसे policy of heavily subsidizing the use of chemical fertilizers specially urea has led to the skewed use of N P और के। हम लोग किसी चीज़ को प्रोपोर्शन में यूज़ करना नहीं जानते हैं। अगर हमको कहा गया एन पी के यूज़ करो, हमने कहा कि ठीक है इसको हमको यूज़ करना है eight is to four is to one के रेशियो में, हम क्यों ना इसको सोलह इज टू आठ इज टू टू में कर दें, आ, नहीं, नहीं ऐसा नहीं, सोलह इज टू नौ इज टू चार में कर दें, तो कहीं ना कहीं तो इंक्रीज होगा। लेकिन ऐसा नहीं होता है। This is an optimised thing, जो एक साइंटिफिक चीज़ है, हमको साइंटिफिक जो गाइडलाइंस है उसको फॉलो करना है। अपने मन से अगर कुछ कर दिए तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। फिर हम बात करते हैं कि हम प्राकृतिक खेती की तरफ जा रहे हैं, नेचुरल फार्मिंग की तरफ जा रहे हैं। तो नेचुरल फार्मिंग और प्राकृतिक खेती से हमारा सॉइल इतनी जल्दी आईसीयू से तो बाहर नहीं आएगा ना। अब क्या होता है, अगर काफ़ी बीमार हार्ट अटैक आ गया किसी को तो उसको आईसीयू ले जाते हैं, उसको थोड़ी हम लोकल क्वैक के पास ले जाएंगे या फिर लोकल हॉस्पिटल में प्राइमरी हेल्थ सेंटर में ले जाएंगे। सिमिलरली सॉइल की कंडीशन अभी ऐसी डिग्रेड हो गई है कि उसको हम सिर्फ ऑर्गेनिक फार्मिंग से इम्प्रूव नहीं कर सकते, उसके लिए हमको और भी ज़्यादा चीज़ें इंप्लीमेंट करनी पड़ेंगी। पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड का यूज़ जो है कम करना पड़ेगा और फार्मर्स को, अ, जो फर्टिलाइज़र पे ह्यूज सब्सिडी देते हैं वो कम करेंगे, तभी तो जाके फर्टिलाइज़र कम यूज़ करेंगे, है ना। But that comes with the cost of increasing prices of food products, वो भी एक इशू है, उसको भी टैकल करना ज़रूरी है, ठीक है। फिर यहाँ वाटर की बात करते हैं, किस तरह से वाटर डिप्लीशन हो रहा है पंजाब पंजाब में जो राइस वाइस है उसी का ज़्यादा हो रहा है। क्यों? क्योंकि राइस पे एमएसपी मिलता है और ये एमएसपी उनकी सैलरी के टाइप होती है, है ना। तो वही चीज़ ग्रो करते हैं जिसपे उनको सरकार से पैसा मिलता है। तो बाकी सारी चीज़ें जैसे Maize, millets, pulses, oil seeds, ये सब क्या है, ख़त्म हो जाता है इनका प्रोडक्शन। इसके कारण जो ओवरऑल न्यूट्रिशनल बैलेंस है वो भी डिस्टर्ब होता है। फिर यहाँ पे उन्होंने बहुत सुंदर लाइन बोला है जो कि आप किसी भी agriculture से रिलेटेड क्वेश्चन के आंसर में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं कि India is only 2.4% of the world geographical area, 4% of the global water resources and 18% of the world's population is under huge stress, be it soil, water, air और biodiversity. What we can do is we have to wake up, अब तो जगना पड़ेगा, and make our food systems not only climate resilient but also bring back our soil to health, arrest ground water depletion, reduce ground water gas emissions and reward biodiversity through green credit. ठीक है, ये हो जाएगा। हम सॉल्यूशन की दिशा में जाएंगे। ये सॉल्यूशन उन्होंने बताया, इस तरह से हम प्रिवेंट किया जा सकता है सिचुएशन को। तो इसी से रिलेटेड हम एक क्वेश्चन देखते हैं जिसका जो क्वेश्चन हमने ऑलरेडी अपने दक्ष बैच में पोस्ट कर दिया था। अगर आपने आंसर लिख लिया तो आप अपने आंसर को मैच करेंगे। देखो ये climate Resilient है, इसका क्या मतलब है, agriculture में कैसे सिग्निफिकेंस है, ठीक है इसका। तो जो climate Resilient agriculture है उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन है। If you want to write you can still attempt this question. उसके बाद बाद में आके फिर इसका आंसर देख लेना कि कैसे बताया गया है, कैसे किया गया। क्वेश्चन is कि what is the climate resilient agriculture, give some examples in support of your arguments as how it will revolutionise the sorry agriculture in upcoming days and have great potential to ensure food security in India. Climate resilient agriculture को इस क्वेश्चन में रिलेट किया गया है agriculture के रिवोल्यूशनाइज करने से और फूड सिक्योरिटी से। तो देखो इसका स्ट्रक्चर सिंपल रहेगा। इस तरह के क्वेश्चन में सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम पार्ट्स ढूंढते हैं कितने पार्ट हैं। तो पहला पार्ट ये हो गया, दूसरा पार्ट ये, तीसरा पार्ट ये, मतलब मेरे बॉडी में तीन पार्ट रहेगा, ये तो श्योर हो गया। अब एक एक करके हम जवाब देते हैं। तो what is climate resilient agriculture, तो इसका एक जवाब तो हम फर्स्ट पार्ट का जवाब तो हम इंट्रो में ही दे सकते हैं, लेकिन फिर भी हम थोड़ा और डिलिबरेट करने की कोशिश करेंगे। तो climate Resilient agriculture होता क्या, तो ये एक agriculture प्रैक्टिस है या एक ऐसे सिस्टम्स हैं जिसको डिज़ाइन किया गया है ताकि कोई भी क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट हो उसको मिनिमाइज़ किया जा सके और हम फूड प्रोडक्शन जो है उसको सस्टेनेबल कर सकें। ये वर्ड ज़रूर लिखना है इस तरह के क्वेश्चन में, है ना। सस्टेनेबल वर्ड हमेशा यूज़ करना है, sustainable food food production, sustainable agriculture, sustainable farm practices. तो ये सब इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं जो Climate Resilient अगर टॉपिक आया तो इसमें ज़रूर यूज़ करना है सस्टेनेबल।
तो ये जो अप्रोच है climate resilient agriculture का, ये आपको इन्हांस करता है, आपको बताता है कि किस तरह से एक्सट्रीम वेदर इवेंट की फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है, उसकी इंटेंसिटी बढ़ रही है, टेम्परेचर में शिफ्ट हो रहा है, प्रेसिपिटेशन पैटर्न शिफ्ट हो रहा है, मतलब रेनफॉल पैटर्न शिफ्ट हो रहे हैं, और, और भी काफ़ी क्लाइमेट रिलेटेड चैलेंजेस हैं हमारे सामने, है ना। तो ये जो अप्रोच है यही इन सब चैलेंजेस को ही टैकल करने में काफ़ी अहम रोल प्ले करता है, ठीक है। तो एक तो लिखा जा सकता है इंट्रो में इतना, उसके बाद ये वाला जो लाइन है you can write this in body, और इससे स्टार्ट किया जा सकता है अपने अगले पार्ट का आंसर देना। तो climate resilient agriculture is very relevant जब हम देख रहे हैं कि frequency and intensity of extreme weather events are rising, there is a shift in temperature, there is, there has been shift in rainfall patterns and other climate related challenges. Example Bangalore में ये हो गया, चेन्नई में वो हो गया, वहाँ ये हो गया, यहाँ ये हो गया, दो चार एग्जाम्पल लिख देंगे यहाँ पे। अब सेकेंड पार्ट, सेकेंड पार्ट क्या बोल रहा है कि great potential to ensure food security in India, ठीक है। सेकंड पार्ट तो ये है रेवोल्यूशनाइज द agriculture, उसको ले लो या इसको ले लो, मैंने इसको थर्ड को पहले सेकंड में लिया। Climate resilient agriculture practices और टेक्नोलॉजीज होती क्या है उसको आप समझा देंगे, फिर आप सेकंड पार्ट में आ जाएंगे। देखो सेकंड पार्ट हमने यहाँ लिखा कि it has the potential to revolutionise agriculture in upcoming days by transforming traditional farming practices into more sustainable, adaptive and productive systems. इससे पहले climate resilient agriculture holds immense potential to ensure food security in India, कैसे, उसमें हमने पांच पॉइंट लिखा। इससे पहले इंट्रो हमने दे दिया, climate resilient agriculture को डिफाइन कर दिया। अब climate resilient agriculture में इन्होंने क्या कहा, गिव सम एग्जाम्पल्स। तो climate resilient agriculture practices and technologies होती क्या क्या है, उसमें हम किस तरह की चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। तो ये वाला जो आंसर है, ये छः पॉइंट जो है, इसको तुमको क्या करना है कि फ्लो चार्ट के रूप में बताना है, चाहे इस तरह से बता दो, ठीक है, चाहे इस तरह से बता दो, है ना, बस इसका ये लिख देना है, that is more than sufficient. ये बस समझाने के लिए है तुम्हारा, और साथ में ये लिखने के बाद आगे फिर एग्जाम्पल करके कुछ लिख देना, ये लिखने के बाद एग्जाम्पल करके कुछ लिख देना, ये लिखने के बाद एग्जाम्पल करके कुछ लिख देना, है ना। तो ये तरीका होता है कि तुम जब इंट्रो के बाद बॉडी में अप्रोच करो तो पहला जो चीज़ है, जो हिडन चीज़ है, उसको शॉर्ट में लिखना है, लेकिन लिखना ज़रूर है क्योंकि नंबर आना है, हमको नंबर चाहिए ना, क्योंकि हम climate resilient agriculture first part को सिर्फ तीन लाइन से हम नहीं काउंटर कर सकते हैं, तो उसको करने के लिए हमको थोड़ा सा और एफर्ट डालना पड़ेगा। उससे रिलेटेड हमने ये छः पॉइंट लिख दिया। अब आते हैं हम कि दूसरा कि फूड सिक्योरिटी को कैसे इंश्योर करेगा। तो प्रोडक्शन में स्टेबिलिटी आएगी, चेंजिंग कंडीशन को अडेप्ट करने के लिए कुछ एग्जांपल्स भी यहाँ हैं, फिर किस तरह से प्रोडक्टिविटी इन्हांस हम कर सकते हैं, इसमें प्रोडक्टिविटी इन्हांस करके हम फूड सिक्योरिटी इंश्योर करेंगे।
इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन को रिड्यूस करके हम ये इंश्योर करेंगे कि हमारी फूड सिक्योरिटी बनी रहे, है ना। क्योंकि climate resilient agriculture में सस्टेनेबल लैंड और वाटर मैनेजमेंट प्रैक्टिस होता है, उससे क्या होता है कि इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन रिड्यूस होता जाता है। तो इस तरह से हम क्लाइमेट चेंज को फूड सिक्योरिटी से रिलेट कर रहे हैं। फार्मर की एम्पावरमेंट, उनको नॉलेज होगी, स्किल होगी, रिसोर्सेज होंगे कि क्लाइमेट चेंज से कैसे अडॉप्ट किया जाए, अपने लाइवलीहुड को कैसे बढ़ाया जाए। तो उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग इनिशिएटिव से उनको ट्रेनिंग दे के, उनको मोबाइल वगैरह दे के, है ना। फिर रिसर्च एंड एक्सटेंशन सर्विसेज, ये जो research and extension services, this is very important. Agriculture का जो क्वेश्चन है उसके इनपुट्स में बहुत एग्जाम्पल में इंपॉर्टेंट होता है इस तरह की चीज़ों को लिखना। फिर access to climate smart technologies, farmers एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं, उससे फूड सिक्योरिटी हमारा ग्रास रूट लेवल पे इंप्रूव होगा। हो गया, हमने थर्ड पार्ट वाला दे दिया। अब सेकंड पार्ट हम जो है क्वेश्चन वो देखते हैं कि revolutionise agriculture in upcoming days किस तरह से कर सकता है। तो जो climate resilient agriculture है, this can work upon in innovation in crop varieties, crop varieties को बढ़ा सकता है ये, अलग अलग टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर सकता है, जैसे प्रिसीजन agriculture है, रिमोट सेंसिंग है, डिजिटल फार्मिंग टूल्स है, है ना, ताकि फार्मर्स जो है डाटा ड्रिवन डिसीजन ले सकें, रिसोर्सेज को ऑप्टिमाइज कर सकें, क्लाइमेट रिस्क को मिटिगेट कर सकें और इंक्रीज प्रोडक्टिविटी और एफिशिएंसी मेंटेन कर सकें। फिर sustainable intensification, resilient food systems, policy support, building climate resilience, है ना। इतना हमने लिखा कि ये सब पॉइंट जो हमारे पाँच छः पॉइंट्स हैं, ये पॉइंट इसके लिए है कि किस तरह से climate resilient agriculture आने वाले टाइम पे agriculture को रिवोल्यूशनाइज करने का काम करेगी, है ना। फिर हम एक अच्छा सा इंट्रो दे देंगे, सेम इंट्रो रहेगा जो हमने टॉपिक दिया, सॉरी कंक्लूजन रहेगा, सेम जो हमने टॉपिक एक्सप्लेन किए हैं उसको कीवर्ड वे में यहाँ पे लिख देंगे और बाद में इसको किसी एक एसडीजी से रिलेट कर देंगे। तो ये हमारा एक आइडियल आंसर हो जाता है, है ना। तो इसको ज़रूर प्रैक्टिस करना, प्रैक्टिस करने के बाद इस PDF से देखना कि क्या तुम लिख पा रहे हो, क्या मिसिंग है और क्या इसमें इंक्लूड किया जा सकता है। ये PDF मैं अपने टेलीग्राम पे भी शेयर कर दूंगा और ये जो लिंक है इस पर क्लिक करके तुम पिछला PDF भी ले सकते हो। अब एक क्वेश्चन मैंने सैटरडे को दिया था, उसका आंसर मुझे एक भी नहीं मिला, इसलिए मैंने आज डिस्कस नहीं किया इसको। प्लीज़ इंश्योर कि ये क्वेश्चन जो सैटरडे को मैंने दिया था वो इलेक्शन कैंपेन इन बिहार से रिलेटेड था, उस क्वेश्चन को ज़रूर अटैम्प्ट करना। इसका सोल्यूशन हम कल डिस्कस करेंगे, इसका सोल्यूशन हम कल डिस्कस करेंगे। This is very important as this was a previous year question और सीइंग अभी इलेक्शन सीजन, तो इससे रिलेटेड जितना क्वेश्चन बन सकता है उसको हम प्रैक्टिस करने की कोशिश कर रहे हैं। That's it. हमने इलेक्शन कमीशन वाला चीज़, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट वाला चीज़, प्री सेशन पोस्ट सेशन सब हमने डिस्कशन में कर लिया है। अब फिर हम सोच रहे हैं कि एक एक चीज़ को ख़त्म करते चलें तो आपका प्रैक्टिस होता रहेगा, है ना। But you need to be in pace with us. चलो अब अगला आर्टिकल देख लेते हैं जो बचा हुआ आर्टिकल है, इससे ज़्यादा कुछ है नहीं वैसा, बट ठीक है एक बार नज़र देख लेते हैं। अब ये सब जैसे कुछ न्यूज़ है ना, तो ये सब न्यूज़ आर्टिकल पढ़ लेना है, हमारे एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन पढ़ लेना है क्योंकि क्या चल रहा है वो पता लगेगा, हर चीज़ें डिस्कस नहीं करी जाएंगी, ठीक है।
अब देखो यहाँ पे global treaty on plastic waste, this is a very good article, this is a very good article. और इस आर्टिकल से रिलेटेड एक <clears throat> आंसर का जवाब देना कि इंडिया में प्लास्टिक वेस्ट से रिलेटेड एक रेगुलेशन आया था, वो रेगुलेशन कौन से ईयर में आया है, वो कौन से ईयर में आया है और वो कौन सा रेगुलेशन है प्लास्टिक वेस्ट से रिलेटेड, ये आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे और इस आर्टिकल को पढ़ेंगे। अगर टाइम मिला तो हम इसको कल डिस्कस करेंगे। आज ऑलरेडी हमने एक दो आर्टिकल को देखा जो काफ़ी लेंदी हो गया। फिर Microsoft launches P H I three. P H I three क्या है, एक तरह का एस एल एम है और एल एल एम से छोटा होता है, कॉम्पैक्ट वर्जन होता है। अब एल एल एम और एस एल एम क्या होता है कि आप जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आजकल यूज़ करते हैं उसके पीछे जो मॉडल्स हैं उसमें लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स होते हैं। इसी लार्ज लैंग्वेज मॉडल का छोटा पार्ट होता है स्मॉल लैंग्वेज मॉडल, और यही small language model P H I three है जिसको माइक्रोसॉफ्ट ने लॉन्च किया है। तो आज के लिए बस इतना ही। कल हम क्या करेंगे, वो मेंस का क्वेश्चन जरूर अटैम्प्ट करिए, वो हम लिखेंगे। और जो कमेंट बॉक्स में मैंने बोला है एक आंसर डालना है कि प्लास्टिक वेस्ट से रिलेटेड कौन सा रेगुलेशन है, तो उस रेगुलेशन को आपको नीचे कमेंट करना है। ये आर्टिकल हम कोशिश करेंगे कल डिस्कस करने की, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।